दोस्तों नमस्कार। सरकार तो मान चुकी है कि आप सरकार की हर बात पे भरोसा करते हैं। सरकार जान चुकी है कि उसके नारों में इतना दम होता है कि जनता उस नारों के तहत बहने लगती है। तो ऐसे में इस देश के भीतर का सच क्यों बताया जाए, और अगर बताना ही हो तो अपने तरीके से उस सच को सामने रख दिया जाए। यही हाल इस देश की अर्थव्यवस्था का है। अर्थव्यवस्था को लेकर जो कच्चा चिट्ठा बजट में रखा जाता है, उस बजट से एक दिन पहले एक इकोनॉमिक सर्वे भी आता है जो बतलाता है कि इस देश की आर्थिक माली हालत कैसी हो चली है। और सरकार जो सोचती थी एक बरस पहले, इस एक बरस के भीतर इस देश की इकोनॉमी पर सरकार किस तरीके से चली है और लोगों तक वह किस रूप में पहुंची है। लेकिन सरकार तो मान चुकी है कि आपको सरकार पे इतना भरोसा है कि अब उसे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। तो आज अंतरिम बजट, चूंकि यह देश चुनाव में जा रहा है और फुल एंड फाइनल बजट अब जुलाई के महीने में आएगा, तो उससे पहले जो बजट दिया जाता है उसके जरिए यह मान लिया जाता है कि फिर भी सरकार का क्या दृष्टिकोण है और बीते एक बरस में इस बजट को लेकर जो कच्चा चिट्ठा सामने रखा गया था उसको लेकर कहां तक पहुंचे हैं। लेकिन जब कुछ भी बताने की जरूरत ही ना हो तो सिवाय एक घंटे तक एक ऐसा भाषण दे डालिए जो बताए कि भारत विकसित राष्ट्र होने वाला है, भारत की इकोनॉमी दुगनी हो जाएगी और दुनिया के मानचित्र पर भारत सबसे बड़े बाजार के तौर पर होगा। उसके भीतर के सच को मत जानिए कि इस देश के भीतर में प्रति व्यक्ति आय कितनी है। इस सच को ना जानिए कि इस देश के भीतर में शिक्षा का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बचा है या नहीं बचा है। यह भी मत जानिए कि इस देश के अस्पतालों का क्या हाल है और इस देश के भीतर में इलाज कराना कितना मुश्किल है। यह भी मत जानिए कि किसानों को अन्न उपजाने में जो लागत मूल्य लगता है वह भी वापस मिल पाता है या नहीं मिल पाता है। यह भी मत जानिए कि जिन लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर मिले उसमें से उन घरों की कितनी हालत खस्ता है या कितनों को घर मिले, इसका कोई डाटा मत रखिए। यह भी मत बताइए कि इस देश के भीतर में गरीबों का मतलब होता क्या है। आप अपने तरीके से हर चीज को कैसे एक के बाद एक रखते चले जाते हैं और आंकड़ों के लिहाज से एक अलग-अलग क्षेत्र को चुनते हैं और बताते हैं कि देखिए सब कुछ ठीक-ठाक है। लेकिन इस ठीक-ठाक के भीतर आपकी खामोशी इस देश के बेरोजगारी को लेकर रहेगी। महंगाई को कैसे काबू में लाया जाए आप कुछ नहीं कहेंगे।
इस दौर में इस देश की इकोनॉमी 40 फीसदी बढ़ गई, लेकिन इस देश के किसानों की आमदनी 2 से 3 परसेंट ही बढ़ी। इस देश में महंगाई दर 5 फीसदी के पार है, लेकिन इकोनॉमी हमारे दुनिया के मानचित्र पर तीसरी, चौथी, पांचवी इस दिशा में हम बढ़ चले हैं। तो बजट का कच्चा चिट्ठा आज जो रखा गया, उसको अगर एक लाइन में पहले समझें तो यह मान लीजिए कि सरकार कह चुकी है, बता चुकी है, अब उसे बताने की जरूरत नहीं कि भारत एक विकसित राष्ट्र बनने वाला है। इस देश की अर्थव्यवस्था के भीतर इस देश में कॉरपोरेट और रईसों के आश्रय ही यह देश चलता है। हमें उनको राहत रियायत देनी होगी। जो पढ़े लिखे डिग्रीधारी हैं वह किस क्षेत्र में कैसे नौकरी करें, उस दिशा में हम कोई काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इसकी कोई बताने की जरूरत अब होती ही नहीं है, क्योंकि यह हमारी प्राथमिकता में नहीं है। तो इस बजट को लेकर जो अंतरिम बजट रखा गया उसका सच क्या हो सकता है? पहले हर जहन में यह बात आएगी कि इस देश की इकोनॉमी इस समय 3.7 ट्रिलियन डॉलर है और सरकार टारगेट लेकर चल रही है कि 7 ट्रिलियन डॉलर हम हो जाएंगे। बजट की लाइन में इसका गाहे बगाहे दर्ज किया गया, बताया गया, लेकिन यह भी बताया गया कि दरअसल इकोनॉमी दुगनी होगी तो महंगाई पर काबू पाने के लिए आपको 3 से 4 परसेंट से ज्यादा इन्फ्लेशन रेट होना नहीं चाहिए। लेकिन फिक्र क्या है, वह 5 परसेंट के पार है, कोई दिक्कत नहीं है। 6 परसेंट, सात परसेंट, आठ, नौ परसेंट तक गया, कोई फिक्र नहीं है। इस दौर में लोगों की कमाई कम हो गई और वो बाजार से सामान खरीदने की स्थिति में नहीं है, लेकिन कोई फिक्र नहीं है। और डॉलर के मुकाबले रुपया कितना कमजोर हो गया, और किसी भी देश की इकोनॉमी को जब मजबूत बनाने का जिक्र अंतर्राष्ट्रीय तौर पर किया जाता है तो डॉलर के मुकाबले कम से कम रुपया मजबूत हो, इस दिशा में कुछ कहना चाहिए, नहीं कहा गया। प्रति व्यक्ति आय बढ़नी चाहिए, लेकिन प्रति व्यक्ति आय गुणा भाग से नहीं बढ़नी चाहिए। यानी इस देश के इंडस्ट्रिस्टों की, कॉरपोरेट की, रईसों की, अगर उनकी नेटवर्थ बढ़ रही है और उस बढ़ती हुई नेटवर्थ के आसरे जीडीपी का एक आकलन कीजिए और उसमें इस देश की जनसंख्या से भाग दे दीजिए, तो हर के क्षेत्र में इस देश के भीतर में लाख रुपया से ज्यादा तो आ गया। अब यहां पर एक सवाल है, जब प्रति व्यक्ति आय इस देश के भीतर में हर व्यक्ति के साथ लखपति बना चुकी है, तो लखपति देश के भीतर में अब किसी को लखपति बनाने की क्यों जरूरत है? मसलन महिलाओं का जिक्र किया गया, जो स्वयं सहायता समूह के तौर पर महिलाएं काम करती हैं, उसमें 3 करोड़ महिलाएं लखपति हो जाएंगी, इस दिशा में जिक्र किया गया। तो प्रति व्यक्ति आय जो देश की खुशहाली से जुड़े और इकोनॉमी में आम लोगों की भागीदारी हो जाए, इस दिशा से आंखें मूंद ली गई हैं। और बताया जा रहा है अब कि दरअसल एक तरफ हमारी इकोनॉमी इस रूप में 5 ट्रिलियन 7 ट्रिलियन तक कब तक पहुंचेगी, लेकिन दूसरी तरफ प्रति व्यक्ति आय जो उसकी जिंदगी में खुशहाली लेकर आए और वह जीडीपी के भाग गुना से हटकर हो, इस दिशा में हम कुछ नहीं बताएंगे। यह पहला राउंड है। दूसरा राउंड है कि प्रति व्यक्ति आय ज्यादा से ज्यादा बढ़ोतरी हुई या नहीं हुई, 2017 के बाद से अभी तक, यानी कोविड काल से पहले को ले आइए, इस दौर में प्रति व्यक्ति आय एक परसेंट, डेढ़ परसेंट से ज्यादा नहीं बढ़ा है। जो किसानों की आमदनी है वो मैक्सिमम चार परसेंट बढ़ी है, लेकिन इकोनॉमी जो है चालीस परसेंट बढ़ी है, तो चालीस परसेंट प्रति व्यक्ति आय बढ़ गई, सरकार इस गुणे भाग की दिशा में चली जाती है। शायद इसीलिए इस बार बजट में कोई लोक लुभावन नारे नहीं लगाए गए। शायद इसीलिए इस बार बजट के भीतर में कोई एजुकेशन, हेल्थ या बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का जिक्र नहीं किया गया, क्योंकि हकीकत में इस देश का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे तहस नहस हो चुका है, हमें लगता है यह भी एक जान लेना चाहिए, जिस पर खामोशी सरकार ने बरत ली। अब यहां पर सवाल है कि जनता अगर खरीदने के लिए उसकी जेब में पैसे नहीं होंगे, महंगाई बढ़ी हुई होगी, तो इकोनॉमी को हम कैसे समझें और कैसे माने? nirmalasitharaman अपना छठा बजट पेश कर रही थी, लेकिन इस दौर में रोजगार निर्माण का सवाल होना चाहिए। इस देश के भीतर में जीडीपी का एजुकेशन पर 3.8% खर्च होता है, और जबकि कुछ दिनों पहले ही एक असर की रिपोर्ट आई, उस असर की रिपोर्ट ने बतलाया कि स्थिति यह है कि 14 से 18 साल तक की उम्र के युवा जो हैं वह दूसरी क्लास की मैथमेटिक्स और अंग्रेजी भी नहीं बना पाते हैं, नहीं पढ़ पाते हैं, जो ग्रामीण भारत की स्थिति है। अब सवाल है कि जो एजुकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम कमजोर किए हुए और इस देश की उपलब्धि कॉरपोरेट और रईसों के आसरे देख रहे हैं। बैंकों के जरिए जो रिटर्न ऑफ की रकम है वो लगातार बढ़ती चली जा रही है। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में भी वह 2 लाख करोड़ से ज्यादा माफी दे दी गई। अब क्या सवाल है? अब सवाल यह है कि जब इस परिस्थिति में हम मिनिमम वेज का भी जिक्र करें, जबकि विकसित देशों के भीतर में लिविंग वेज होता है, यानी जीवन गुजारने के लिए जो जरूरी चीजें होती हैं उस लिहाज से एक लिविंग वेज होता है, तो दो हज़ार सैंतालीस में भारत विकसित राष्ट्र हो जाएगा। इन्हीं बातों को कहते हुए हर कोई यह सोचकर निकलने लगे, इस देश के कैबिनेट मिनिस्टर तक अगर इन बातों का जिक्र करने लगे तो हमें लगता है कि उनकी बातें हंसी ठिठोली वाली अगर होने लगे तो इस देश से कैसे खिलवाड़ हो रहा है, इसे एक क्षण के लिए सुनना चाहिए। जरा सुनिए इसे।